Rating एंड रिव्यू का प्रयोग कैसे करें और क्यों करें? AllyLearn आपको ये सुविधा देता है कि जो भी पेपर आप पढ़ रहे हैं उसको आप रेट कर सकते हैं और उसके बारे में एक रिव्यू लिख सकते हैं। इससे दो चीज़ें होती हैं। एक तो आपका फीडबैक हमारे पास पहुंचता है, हमें पता चल जाता है कि हमारा कंटेंट कैसा बन रहा है। दूसरी चीज़, अगर कोई न्यू यूज़र हमारे ऐप पर आता है तो उसे हमारे कंटेंट के बारे में रिव्यू देखकर आइडिया लग जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, स्पेशली delhi university के स्टूडेंट से, कि आप जो भी कोर्स पढ़ रहे हैं, जो भी पेपर पढ़ रहे हैं, उसको अच्छे से पढ़ें और उसके बाद उसकी Rating और उसका रिव्यू ज़रूर दें ताकि हम अपना कंटेंट और इम्प्रूव कर सकें। तो चलिए देखते हैं कैसे हम Rating और रिव्यू को इस ऐप पर डाल सकते हैं। तो सबसे पहले आपको उस पेपर की लिस्ट को खोलना होगा जिसको आप रेट करना चाहते हैं। तो चलिए कोई एक पेपर की लिस्ट खोल लेते हैं। लेट्स से रियल एनालिसिस। यहां पर आप देख सकते हैं पांच में से अब तक चार दशमलव सात सात इसको Rating मिला हुआ है, बाईस लोगों ने इसको रेट किया है। अब आप इसमें अपना Rating ऐड कर सकते हैं। आप कहीं पर भी क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पर कहीं पर भी, चाहे तो आप इन स्टार्स पर क्लिक कर सकते हैं या Rating पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप टैप करेंगे आपको दूसरे लोगों की रेटिंग्स दिखाई देगी। इन रेटिंग्स को पढ़कर आप आइडिया लगा सकते हैं कि हमारा कोर्स कैसा है। उसके बाद आप सबसे नीचे जाकर राइट अ रिव्यू इस पर टैप करें। जितने भी आपको Rating देना है, one star, two star, three star, four star और फाइव स्टार, उसको सिलेक्ट करें और यहाँ पर अपना मैसेज टाइप करें। ये एक तरह से आपका फीडबैक है जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये मैंने एक छोटा सा मैसेज यहाँ पर लिख दिया है। अब आप पोस्ट रिव्यू पर क्लिक करें। अब आप देख सकते हैं आपका रिव्यू सबसे ऊपर दिखा रहा है। लेटेस्ट रिव्यू ऊपर आते हैं, पुराने रिव्यू नीचे आते हैं। अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन आपको दिखेगा, इस पर टैप करें। Do you want to delete this review? Yes, तो आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। अगर आपसे कुछ गलत रिव्यू हो गया है तो आप उसको डिलीट करके दोबारा ऐड कर दीजिए। So friends, please do add reviews on each of our paper which you have watched. Thank you.